ओपीएस हिमाचल में बड़ा चुनावी मुद्दा है। कांग्रेस ने घोषणा पत्र में वादा किया है। ऐसा तो नहीं कि सरकार अगर आ जाती है ये वादा वादा ही रह जाएगा, बाद में इस तरह की बातें ना आए कि आर्थिक समस्या है, कमेटियां बना रही हैं, फिर करेंगे, ठंडे बस्ते में तो नहीं डाल देंगे सरकार आने के बाद? पहली पहली कैबिनेट में होगा। वो तो कह रहे हैं कि वीरभद्र सिंह जी की सरकार के समय ओपीएस का फैसला वापस हुआ। हिमाचल में चुनाव प्रचार अंतिम चरण में पहुंच चुका है। बच्चे बच्चे की जुबान पर एक ही सवाल है कि रिवाज बदलेगा या राज बदलेगा। हमारे साथ बातचीत करने के लिए कांग्रेस महासचिव रणदीप सुरजेवाला हैं। सुरजेवाला जी, बहुत स्वागत है आपका सबसे पहले एएनबी पर।
बहुत बहुत शुक्रिया। रिवाज भी बदलेगा और राज भी बदलेगा। महंगाई का रिवाज बदलेगा, भाजपाई भ्रष्टाचार का रिवाज बदलेगा, भाजपाई बेरोजगारी का रिवाज बदलेगा, भाजपाई लूट और झूठ का रिवाज बदलेगा और भाजपा का राज भी बदलेगा।
बीजेपी ने एक बड़ा कार्ड खेला है हिमाचल चुनाव में, सिविल यूनिफॉर्म कोड उसको लाने की बात कर रही है, जबकि ज्यादातर लोग हिंदू हैं। कांग्रेस कैसे देखती है, क्या स्टैंड है?
भाजपा लटकाऊ और झटकाऊ पार्टी है। ये लटकाते हैं, झटकाते हैं, झूठ बोलते हैं, प्रपंच करते हैं, आडंबर करते हैं और हर मुद्दे को भटकाते हैं। तो ये लटकाना, भटकाना, झटकाना, इससे अब लोग थक चुके हैं, क्योंकि जुमलों की सच्चाई सामने है। ये केवल भटकाएंगे ताकि कोई इनसे ये ना पूछे कि आपने एक के बाद एक के बाद एक युवाओं से, लोगों से भ्रष्टाचार के स्कैंडल्स का जवाब क्या है। ये ना पूछे कि पुलिस की भर्ती में आठ लाख में हिमाचल में बच्चों की नौकरियां और पेपर क्यों बिके, ना पूछे कि प्रोफेसर की भर्ती में घोटाला क्यों हुआ, ना इनसे पूछा जाए कि गैस का सिलेंडर 400 से 1200 रुपए क्यों हो गया, इनसे न पूछा जाए कि पेट्रोल और डीजल 100 रुपया को क्यों छू रहे हैं। तो ये लटकाएंगे, भटकाएंगे, झटकाएंगे, पर सच का जवाब नहीं देंगे। लोग अब जुमलेबाजों का अंत करने वाले हैं।
मेरा एक अंतिम सवाल है, ओपीएस हिमाचल में बड़ा चुनावी मुद्दा है, कांग्रेस ने घोषणा पत्र में वादा किया है। ऐसा तो नहीं कि सरकार अगर आ जाती है ये वादा वादा ही रह जाएगा, बाद में इस तरह की बातें ना आए कि आर्थिक समस्या है, कमेटियां बना रही हैं, फिर करेंगे, ठंडे बस्ते में तो नहीं डाल देंगे सरकार आने के बाद? पहली पहली कैबिनेट में होगा।
मेरा पहला सवाल तो जयराम ठाकुर जी से है, वो बताएं कि वो ओल्ड पेंशन स्कीम के खिलाफ हैं या हक में, हाँ या ना। प्रधानमंत्री और उनके मंत्री बताएं कि वो ओल्ड पेंशन स्कीम के हक में हैं या खिलाफ, हाँ या ना। कांग्रेस ने पहले ही राजस्थान और छत्तीसगढ़ में ओल्ड पेंशन स्कीम को लागू करके दिखाया।
पैसा मिलना शुरू हो गया, तब जाकर हमने हिमाचल में वादा किया, पहली कैबिनेट की बैठक में ओल्ड पेंशन स्कीम हिमाचल में लागू होगी, ये हमारी गारंटी है। और जो ओल्ड पेंशन स्कीम विरोधी है, सरकार जो बाहर जा रही है, वो इसीलिए उल जलूल बातें करके लोगों को बहका रहे हैं, भटका रहे हैं, परंतु वो इसमें कामयाब नहीं होने वाले।
लेकिन वो तो कह रहे हैं कि वीरभद्र सिंह जी की सरकार के समय ओपीएस का फैसला वापस हुआ है।
आप तो एक जुम्मेवार चैनल हैं, कृपया करके रिकॉर्ड निकालिए। आदरणीय वाजपेयी जी के नेतृत्व वाली भाजपा सरकार ने ओल्ड पेंशन स्कीम को खत्म किया था। अंधेरे में झूठ बोलकर चोर दरवाजे से निकलने वाले लोगों को का कोई इलाज नहीं है, उनका इलाज यही है कि वोट की चोट से उन्हें नकारा जाए।
तो वोट की चोट से नकारने की बात हो रही है, देखना यही होगा जनता क्या जनादेश देती है। शिमला से आशीष अग्रवाल।